Hello friends, इस वीडियो में हम आप देख रहे हैं जैसे के मैंने कोश्चन बोर्ट पे लिखा हुआ है ये कोश्चन गेट के एक्जाम में आया हुआ है इसको लिखने का मेरा परपस क्या था? मैं अभी इसको सॉल नहीं करवाऊंगी लिखने का परपस क्या था? ताकि आप इस इन समझ सके के एक्जाम में कैसे कोश्चन आते हैं UGC हो, गेट हो जा कोई और भी जिसमें डिज्टल इलेक्ट्रोनिक्स आने की चांसी है उस ऐसे एक्जाम में ऐसे कोश्चन आ सकते हैं आपने बताना है इन में से कौन सी एक्स्प्रेशन एक्स्क्लिव नौर नहीं है तो इसको करने के लिए पहले हम फुल फ्लेच एक्स्क्लिव नौर का टॉपिक देखेंगे फिर ये कोश्चन इजी से हो जाएगा एक बात मैं आपको बता दूँ कि ऐसे कोश्चन ही 15-20 वा रेपीट हो चुका जिसमें ऐसी आप्शन गेवन होती है और स्टुडेंस मोस्ली बोलते हैं कि ये बहुत कन्फ्यूजिंग था जबके इसमें कन्फ्यूजिंग कुछ भी नहीं है हम देखते हैं कैसे करते हैं एक्स्क्लिूजिव नौर तो क्या होगा एक्स्क्लिूजिव नौर में कैसे आएगी हमारी आउट्पुट ठीक है जी एक्स्क्लिूजिव नौर भी दो तरह का काम करेगा as a buffer and as a inverter ठीक है तो एक्स्क्लिूजिव नौर में क्या होगा हम इसको erase कर देते हैं बाद में करेंगी इसको question को वीडियो के end में क्या A and B are two inputs तो output इसमें क्या आएगी input क्या क्या हो सकती है 0 0 0 1 1 0 and 1 1 दो variable के 4 inputs बन सकती है चार possibilities है तो exclusive norm में क्या होता है जब दोनो inputs A equal to B हो तो answer क्या आजाएगा 1 equal to B ध्यान से देखिए पहले में A की value 0 B की 0 दोनों equal है ना तो हम उसकी value क्या लिख देंगे हम sorry यहां पे लिखेंगे हम Y is able to 1 राइट और यहां पे भी दोनों 1 1 है तो 1 आ गया otherwise क्या आ गया 0 अब आगे देखते हैं क्यूंकि मैंने अभी तक आपको sum of product और product of sum के बारे में हमें जादा नहीं बताया कुछ भी नहीं बताया हम आगे वीडियो में के मैप में cover करेंगे तो आप उस वीडियो को भी चेक कर लेना तो इसमें हम वैसे में देखते हैं भी क्या है अगर तो हो बात किसकी product of sum की product of sum में हम zero output दिलेते हैं और sum of product में sum of products में हम one output वाली values लेते हैं simple ठीक है जी product of sums में हम क्या लेंगे zero output वाली values and sum of products में हम क्या लेंगे sum of products मतलब यहां पर हमारे पास दो terms आजाएंगी उनका sum पहली term क्या आजाएगी a की value 0 b की 0 तो मैं लिख दूँ a का compliment b का compliment क्यों क्योंकि values क्या है 0 0 फिर दूसरी value हमारे पास क्या पड़ी है यहां पे 1 1 तो यहां पे मैं लिख सकती हूँ a b so this is called sum of products तो जब भी XOR में हमने sum of product लेना हो तो one वाली values लेंगे sum of product किसी में भी लेना हो जिसकी output 1 i है उन terms को ही लेते हैं simple ठीक है अब हम देखते हैं product of sums product of sums का मतलब क्या है there are two terms जिनकी multiply है अब वो terms क्या है उनको देखना है इसमें उल्टा होता है 0 represents a value and 1 represents complement value कैसे मैं लिखती हूँ फिर आपको जादा clear हो जाएगा जैसे यहां पे 0 पहली term a दूसरी क्या है 1 तो यहां पे हम एका complement नहीं लिखेंगे क्यों क्योंकि this is product of sum तो this will be a plus b का complement और next को क्या लिखेंगे यहां पे 1 आ गया a complement plus b this is called product of sum output of x nor gate अब आगे देखते हैं जब भी ऐसा questions हमारे पास आ जाए तो आपने याद रखना है कि product of sum किस पे आएगा logic 0 पे and sum of product logic 1 पे output क्या आ जाएगी यह वली ठीक है तो final output अगर हम exclusive nor की बात करें तो हम ज़्यादा तर chances होते हैं sum of product वाली value को उठाने के तो जो आपको जैसे यहां पे मैंने पहले question निखा हुआ था अगर उसमें ऐसी value given होती जा फिर यह value given होती तो हम उसको very easily निशान लगाके लिख देते कि यह दोनों किसके लिए use होती है exnor के लिए exclusive nor के लिए अब हम आगे देखने हैं इसकी properties को यह है exnor and exnor का exor के साथ कोई relation होता है वो भी देखेंगे लेकिन मैं आपको बता दूँ exnor को represent दरने का method क्या होता है इसको ऐसे लिखते हैं short में a exnor this is exnor operator and a exnor b right so this is called exnor operator तो इसके equal दो values तो हमें पता चल गई इस truth table से निकाल ली अब बाखी की values क्या है वो देखेंगे हम आगे ठीक है जिस पे questions आते है हाँ जी तो firstly we are going to see properties हमने truth table से दो values निकाल के यहां पे लिखली जो हमें याद रखनी है याद रखनी बहुत ही easy है पहली value तो simple ही आप देखिए पहली value क्या है a b फिर क्या है a का compliment b का compliment and this is called exnor जो हमने पहले किया था topic cover exor exor में क्या होता था a exor b is equal to first term as it is second का compliment plus first term का compliment second as it is यह दोनों चीज़े हमें exam के लिए याद रखनी है अब हम इसकी properties देखते हैं पहली property क्या है मैं properties लिखा रही हूं फिर देखते हैं भी ऐसे क्यों है a exnor a equal to 1 फिर है a exnor a compliment equal to 0 exam में आपके अगर properties नहीं याद रहती फिर भी मैं उसके लिए आपको बता दूँगी भी कैसे आप चेक कर सकते हैं simple ही है हम formula में value fill करेंगे और answer हमारा आ जाएगा a a xnor 0 a compliment a xnor a xnor a is equal to a ठीक है फिर अगर हम लें 5 times a 5 times a तो इसका answer भी मैं आपको बता रही हूं कि ये भी क्या होता है हमारा a तो ये हो सकता है 100 times ही भी आजाए तो उसका भी shortcut बताऊंगी आपको भी क्या होगी उसकी value और last हम लिख रहे है 4 times 4 times a ठीक है इसका answer हमारे पास आ जाएगा 1 ऐसे क्यूं आया अब देखते हैं इसका solution पहले a xor a 1 क्यूं है a xor a xnor sorry this is xnor तो xnor के लिए हमारे पास ये value होती है पहले दुनों terms as it is फिर दुनों का complement यहांपे आगया a यहांपे आगया a complement property यूज करके boolean algebra की आप video चेक कर ले न मेरी playlist में तो ये a plus a complement that is 1 तो ये आगया हमारा answer 1 और फिर है a xnor a complement same ठीक है तो ये भी क्या आजाएगा हमारे पास इसको भी हम क्या ले लेंगे double complement आजाएगा यहांपे फिर भी कोई problem हो आप comment में पूछ सकते हैं अब हम last वली properties को देखते हैं जिसमें मैंने लिखा है a xor a xor a 3 times लिखा है फिर मैंने 5 बार लिखा है 5 times a उसका अंसर भी a है और 3 times a का अंसर भी a है कैसे a xor a हम निकाल चुके क्या है 1 xor a 1 xor a हमारे पास क्या है a तो हमारा simple answer आ गया तो एक simple सा rule आपको याद रखना है अगर कोई चीज odd times हो खुद के साथ xor odd times हो जैसे 3, 5, 7, 9 तो उसका अंसर आ जाएगा a अगर even times हो जैसे मैंने बोला था कि a का खुद के साथ xor 100 times हो तो उसका अंसर simple 1 आ जाएगा क्योंकि वो क्या है even even का अंसर क्या आएगा one odd का अंसर क्या आएगा a simple next देखते हैं इसकी property हम अब क्या है xor और xnor के बीच में relation उसको check करते हैं हाँ जी अगर हम लिख रहे हैं यहाँ पी पहले x xor फिर हम लिख रहे हैं xnor so this is xnor इसकी value क्या होती है first term as it is second का compliment second as it is first का compliment इसमें क्या होता है दोनों term as it is दोनों का compliment right तो इसको देखते हैं हम दोनों में relation क्या होगा अगर आपको xnor की value xor में निकाल दी है इसमें निकाल दी है तो यह किसके को लाएगी a का compliment xor b मतलब इसकी output और इसकी output दोनों क्या होंगी same right अब आगे दिखते हैं अगर a की जगा पे b के उपर compliment आ जाए तो भी यह क्या हो जाएगा हमारा equal right तो दो properties तो आपको पता चल गी अब आगे दिखते हैं अगर दोनों के उपर इकठा compliment आ जाए तो भी क्या हो जाएगा xnor के equal तो दिखान देए आप जो हमारा xor था अगर एक के उपर compliment है किसी भी एक के उपर तो भी वो क्या बन रहा है हमारा xnor अगर दूसरे के उपर compliment है तो भी xnor अगर दोनों के उपर साथ में मतलब whole compliment है तो भी वो क्या बन रहा है हमारा X-NOR लेकिन कब नहीं बनेगा वो ज़रूरी बात है उसको ध्यान में रखना है तो अगर मैं लिखूँ A compliment, XOR, B compliment डोनों का compliment separately तो this is not equal to X-NOR तो ये X-NOR के equal नहीं होता हम इन चीजों को verify भी कर सकते हैं लेकिन आपने एक बार दिमाग में रखना है कि A, X-NOR, B किसके equal होता है X-NOR के equal कब होता है जब A के उपर compliment हो किसी भी A के उपर जब दोनों के उपर whole compliment हो तो होता है ये अब next देखते है ये इसके equal कैसे है इसको हम करते है यहाँ भी इसको खोलते है second का compliment plus second term as it is first का compliment क्या किया first term A compliment लिख दी उसका एक और compliment आ जाएगा according to formula तो ये क्या बन गया हमारा A compliment, B compliment, AB तो ये left hand side भी हमारी यही होती है देखिए आप match कर लीट के AB plus A compliment, B compliment ऐसे करके आप check कर सकते है लेकिन फिर भी examination point of view से आपको जस्ट ये चीज़े दिमाग में रखनी है कि क्या होता है मैंने EXOR के उपर भी full-fledged video डाली हुई है उसमें भी कुछ properties है उनको भी आप check कर लेना तो जो हमारा question था exam का वो यही था कि बताओ इन चार options में से मैं option आपके सामने लिख रही हूँ exonor आपको बताना है कि नहीं है exonor नहीं है ये बताना है पहली option exonor चेक करें आप एक site में ही आप चेक कर सकते हैं पहली निगा में ही कि कौन सी हमारी exonor नहीं है ये question आया हुआ था तो first term हमारी क्या है exonor है क्यों है पहले दोनों term as it is फिर दोनों का compliment अभी मैंने आपको बताया कि किसी एक का compliment हो और exor हो एक का compliment exor लेकिन दोनों का अगर compliment ऐसे आ जाए तो वो exonor नहीं बनता तो वो exonor नहीं बनता अगर दोनों का compliment हम separate separate ले रही है तो exam में कोई भी question आता है अगर आपको उसका proper उसकी interpretation बता है कैसे उसको open करना है क्या उसका formula है तो आप easily कर सकते हो कोई भी question आए तो ये है हमारा exonor bullion cleft properties हम upcoming videos में cover करेंगे उसको भी आप ध्यान से देख लेना और examination point of view से ये काफी important topics है इनको ध्यान से cover कर लेना चैनल को subscribe करना ना भूले ताकि next video के updates आपको timely मिल जाए ताकि झांस